दोस्तों आप में से जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं उन्हें इस बात का अंदाजा है कि आम तोर पर हम IPO का discussion करना पसंद नहीं करते हैं लेकिन दोस्तों एक IPO आया है जिसकी मार्केट में खासी demand रहने वाली है company का नाम है tech security ये जो computers होते हैं mobile होते हैं company के बड़े-बड़े information system applications होते हैं जो उनका IT infrastructure होता है जिस तरह आपके mobile में virus attack कर सकता है जिस तरह से आपके computer में छुपा हुआ data दुश्मन लोग चुरा के उसको misuse कर सकते हैं सेम वही खतरा बड़ी-बड़ी company भी face करती है तो आम तोर पर हम लोग भले ही antivirus का इस्तिमान ना करें cyber security के case होते हैं अखवारों में छप जाते हैं तो आम जनता इन खबरों को ज्यादा तबज्जो नहीं देती है कुछ बहुत पढ़े लेके लोग चिल्ला चोट मचाते हैं तो बोवाता लगे किन्तु दोस्तों जो बड़ी-बड़ी company हैं उनके लिए data theft data की चोरी और उनके system की सेंदमारी system का बैठ जाना उससे होने वाली negative publicity और operations में बाधा पड़ना कंपनियों का धंदा बैठ जाता है कई कंपनियां तो मिट जाती हैं बरवाद हो जाती हैं मतलब कंपनियों के लिए cyber security सुनस्चत करना एक बहुत बड़ा मुद्दा है तो ये जो cyber security सुनस्चत करने के लिए solution चाहिए वो देती है tech security देखिए एक तो किस वो होता है कि सहाब हमला हो जाए आपके system पे तो आपको नपटना है उससे दूसरा वो है कि हमला होने के पहले ही कहां कहां से हमला हो सकता है उन सभी संभावनाओं को आशंकाओं को पहले ही मिटाया जाए तो ये करने के लिए भी tool लगता है ये करने के लिए भी solution लगता है तो वो solution बनाती है tech security अच्छी बात यह है कि इस तरह के solution देने वाली ये tech security भारत की पहली एक मात्र product company है maneuver ये आम तोर पर TCS Infosys जैसी service based IT company नहीं है ये product company है valuation इसका ज्यादा होगा product आपको समझ में आ गया होगा demand रहेगी ही रहेगी बढ़ने वाली है तो ये जो IPO है ये holy के just about आ रहा है परन्तु दोस्तों IPO बहुत छोटा है 30 करोड का IPO है जो भी पैसा होगाय जाएगा अच्छी बात यह है कि वो company में ही लगाया जाएगा नए employees को hire करने के लिए product development में पैसा लगेगा और सौने पर स्वागा वाली बात यह है कि ये जो IPO है इसकी चर्चाएं बहुत होने वाली है क्योंकि विजय केडिया सहाव और उनके सुपरत्र की इस company में अच्छी खासी हिस्सेदारी है मीडिया में तो अभी से चर्चा चालू हो गई ये share जब list होगा तो मानने बर इसका मिलना lottery जैसा है जिसको मिल गया उसके भागे खुलने बाले है क्योंकि अपर सर्केट पर अपर सर्केट ठोकेंगे मुद्दे की बात दोस्तों यह है कि आप IPO में अपलाई कर सकते हैं जितने lot आपको करने हैं रहना lottery ही है उसको jackpot रहेगा किन्तु जब ये share list हो जाए share market में और जब नीचे ठंडा हो तब बाद में आप इसको लेकर मंतव्य बना सकते हैं जल्द वाजी में भागती बस पकड़ने का अगर आप प्रयास भी करेंगे तो असफलता ही हाथ लगेगी 30 करोड माने वर बहुत छोटा ऐमांट होता है कंपनी छोटी है, स्टार्ट अप है लेकिन भविष उज्वल दिखाई पड़ता है ये एक एसी कंपनी है सीर्मान जिस पर आप नजर रख सकते हैं भविष के दृष्टी कोण से लेकिन चुकि स्टार्ट अप है इसलिए स्टार्ट अप से जुड़ी हुई जो रिस्क रहती है वो भी रहेंगी ही रहेंगी तो आप देख भाल के आगे बढ़िए रही बात रिकमेंडेशन की तो हम मानने वर प्री में यूट्यूब के माद्यम से किसी को टिप रिकमेंडेशन देते ही नहीं है हाँ यदि आपको हमारी रिकमेंडेशन चाहिए तो इसी वीडियो के नीचे दिया गया है प्रो इंवेस्टर बटन उस पर क्लिक करके अभी के अभी हमारे चैनल की पेड प्रो इंवेस्टर मेंवर्शिप ले लीजेगा महोदे